मेरी प्रोफाइल में यहाँ पे दिखाई दे रहा है यू लॉक्ड योर प्रोफाइल, यानी कि अब हमारी जो प्रोफाइल है वो लॉक हो चुकी है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में, जहाँ हम बात करने वाले कि आप कैसे आपके facebook की जो प्रोफाइल होती है उसे लॉक कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइज, अगर आपको आपके facebook के प्रोफाइल को लॉक करना है तो आप बिल्कुल सही वीडियो में आए, तो आपको सिंपली इस वीडियो को एंड तक देखना है। तो अब आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने facebook प्रोफाइल को लॉक करने के लिए अपना जो facebook होता है उसे ओपन कर देना है। तब मैंने यहाँ पे जैसे ही अपने facebook को ओपन कर दिया है तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई दे रहा होगा। अब आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे ऊपर की तरफ आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे, तो इनमें से आपको सबसे लास्ट वाला ऑप्शन दिखाई देगा, ये रहा थ्री लाइन्स वाला। तो आपको ये जो थ्री लाइन्स दिखाई दे रही है इस पर क्लिक करके रखना है। तो अब आप जैसे ही इन थ्री लाइन्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करके रखोगे तो आपको दिखाई देगा आपका प्रोफाइल। तो आपको इनमें से आपका जो भी प्रोफाइल होगा इस पर क्लिक कर देना है। अब आप जैसे ही अपने प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हो तो यहाँ पे आपको अपनी प्रोफाइल दिखने लगेगी। जैसे कि मुझे भी यहाँ पे अपनी प्रोफाइल दिख रही है, लेकिन अभी ये प्रोफाइल लॉक नहीं है। तो अगर आपको अपने प्रोफाइल को लॉक करना है तो सिंपली आपको नीचे की तरफ यहाँ पे भी बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे होंगे। तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा थ्री डॉट वाला ऑप्शन, ये जो है आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अब आप जैसे ही इस पर क्लिक कर देते हो तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है लॉक प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे, जो कि चौथा ऑप्शन है, फोर्थ वाला ऑप्शन। आप जैसे ही लॉक प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा लॉक योर प्रोफाइल. तो अगर आपको लॉक करना है तो आपको सबसे लास्ट वाला ऑप्शन दिखाई देगा लॉक योर प्रोफाइल, आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। अब आप जैसे ही इस पर क्लिक कर देते हो यहाँ पे आपको ओके पे क्लिक कर देना है। तो अब आपको दिखाई दे रहा होगा कि मेरी प्रोफाइल में यहाँ पे दिखाई दे रहा है यू लॉक्ड योर प्रोफाइल, यानी कि अब हमारी जो प्रोफाइल है वो लॉक हो चुकी है। तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और सब्सक्राइब कर देना हमारे चैनल को। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद, थैंक यू सो मच.